Hello everyone. Today we are going to discuss NCERT History Chapter 1 for Class 8 and the title of the chapter is How, When and Where. Chapter की शुरुआत होती है कि हिस्ट्री किसको कहा जाता है। My dear students, history एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको पता नहीं क्यों शुरू से उतनी रुचि के साथ, इंटरेस्ट के साथ, आनंद के साथ, ऑब्जेक्टिव के साथ स्टूडेंट्स नहीं पढ़ते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, मैं उन कारणों पे तो नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन ये जरूर कहूँगा कि जितने भी सब्जेक्ट्स आप पढ़ते हैं उन सभी सब्जेक्ट्स की हिस्ट्री है। मैथमेटिक्स की हिस्ट्री है, फिजिक्स की हिस्ट्री है, केमिस्ट्री की हिस्ट्री है, बायोलॉजी की हिस्ट्री है, इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत की हिस्ट्री है, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, पंजाबी, मराठी, बंगाली, उड़िया, असमी, गुजराती, राजस्थानी की हिस्ट्री है, dance, music, physical and health education की हिस्ट्री है। हर सब्जेक्ट की हिस्ट्री है, हर सब्जेक्ट की हिस्ट्री है। ये बात अपने आप से पूछ कर देखिए, जवाब आपको खुद मिल जाएगा। यहां तक कि हिस्ट्री की भी हिस्ट्री है, और हिस्ट्री की हिस्ट्री पढ़ने से ही हम लोगों को पता चलता है कि ग्रीस के राइटर और फिलोसोफर हेरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है। फादर ऑफ हिस्ट्री हेरोडोटस को सबसे पहले रोमन फिलोसोफर सीसरो ने कहा और बाद में पूरी दुनिया ने इस बात को एक्सेप्ट भी किया। हिस्ट्री में है क्या? हिस्ट्री में हम लोग बीते समय में घटित घटनाओं के बारे में पढ़ते हैं, उन घटनाओं को एनालाइज करते हैं और उनके आधार पर फ्यूचर को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं, फ्यूचर का अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं।
In the present time we study the happenings in the past, analyze those happenings and try to guess the happenings in the future. यही हिस्ट्री है, इसी को हम लोग हिस्ट्री कहते हैं। एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए दोहरा रहा हूं कि पास्ट में जो भी हैपनिंग्स हुई हैं उनको हम लोग स्टडी करते हैं, उनके बारे में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, उनको एनालाइज करते हैं और उस एनालिसिस के बेसिस पर ये प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं, ये गेस करने की कोशिश करते हैं, ये अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं कि फ्यूचर में क्या हो सकता है। यहां एक बात बड़ी क्लियर है कि हिस्ट्री में बिफोर और आफ्टर का बड़ा इंपॉर्टेंस है। 15 अगस्त 1947 के पहले हमारे देश की हिस्ट्री में कौन-कौन सी घटनाएं घटी और उसके बाद कौन-कौन सी घटनाएं घटी। 1857 के रिवोल्ट के पहले स्थिति क्या थी, 1857 के रिवोल्ट के बाद स्थिति कैसे बदली, इन सभी चीजों के बारे में हम लोग जानते हैं, अनुमान लगाते हैं, समझते हैं, पास्ट को एनालाइज करके फ्यूचर के बारे में अनुमान लगाते हैं। तो हिस्ट्री के बारे में हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि it is the study of the happenings in the past at present. वर्तमान में भूतकाल की घटनाओं के बारे में अध्ययन करना और भविष्य के बारे में अनुमान लगाना और उसके लिए अपने आप को तैयार करना, यही हिस्ट्री है। इसी को हम लोग हिस्ट्री कहते हैं। मैथिली शरण गुप्त हिंदी के एक बहुत ही अच्छे कवि हुए हैं। उन्होंने एक पंक्ति बड़ी अच्छी कही है जो हिस्ट्री को डिफाइन करने के लिए आ, मुझे बहुत पसंद आती है। मैं उसको आपके सामने रख रहा हूं। हम क्या थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचारें मिल करके ये समस्याएं सभी। यही तो हिस्ट्री है। अब सवाल यह है कि हम पास्ट की घटनाओं को जितना अच्छे तरीके से एनालाइज करेंगे, फ्यूचर के लिए अपने आप को हम उतनी ही अच्छी तरह से तैयार कर पाएंगे। ये हिस्ट्री का बड़ा मजबूत इंपॉर्टेंस माना जाना चाहिए। How important are the dates?
हिस्ट्री में डेट्स का क्या इंपॉर्टेंस है? ये एक जनरल परसेप्शन है, आम धारणा है कि हिस्ट्री में ज़्यादा से ज़्यादा डेट्स याद रखने पड़ते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ईयर्स याद रखने पड़ते हैं। किसी राजा का जन्म कब हुआ, उस राजा की शादी कब हुई, उस राजा ने कौन-कौन से बैटल्स लड़े, कौन-कौन सी ट्रीटीज और एग्रीमेंट्स और पैक्ट्स साइन किए, उनका डेथ कब हुआ, फिर अगला राजा कौन बना और कब बना। हम लोग इसी को हिस्ट्री मान लेते हैं। ये बड़ी पुरानी धारणा है, बड़ी पुरानी विचारधारा है, लेकिन इस तरह की विचारधारा पुराने हिस्टोरियंस की थी। जो पुराने हिस्टोरियंस रहे उन्होंने डेट्स और ईयर्स को कुछ महत्व ज़्यादा दे दिया और इसीलिए लोगों में भी ये धारणा बनी, सीखने वालों में भी ये धारणा बनी, हिस्ट्री को पढ़ने वालों में भी ये धारणा बनी कि हिस्ट्री में तो डेट्स बहुत याद रखने पड़ते हैं, ईयर्स बहुत याद रखने पड़ते हैं। लेकिन ये डेट्स क्यों याद रखते हैं हम लोग? ये इसलिए याद रखते हैं कि हमें आफ्टर और बिफोर के बेस पर हैपनिंग्स को कंपेयर करना होता है, लाइफ को कंपेयर करना होता है। इस वर्ष के पहले स्थिति क्या थी, इस वर्ष के बाद स्थिति में क्या बदलाव आया और कैसा बदलाव आया, इन बातों को हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। In history there are some dates which are really very very important. Like we got independence on 15 August 1947. We become a republic on 26 January 1950. These dates, these years are really very, very important. Like that, in your life, some dates are very, very important. Your date of birth, the date and the year in which you got admitted to a school, very important. लेकिन बहुत सारे डेट्स आपकी लाइफ में आए, सभी डेट्स तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। इसलिए हम लोग कहेंगे कि हिस्ट्री में डेट्स को महत्व हम उतना नहीं देते। हाँ, कुछ डेट्स और कुछ ईयर्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और ये वही हैं जिन्होंने एक टर्निंग पॉइंट का काम किया, जहां हमें कंपेयर करने में काफ़ी सुविधा हुई, वहां हमें डेट्स को तो याद रखना ही पड़ेगा और ईयर को भी याद रखना पड़ेगा।
कुछ घटनाएँ ऐसी हैं, some happenings are very very important, but it is very very difficult to find a date on which those events occurred. Example I'm giving you, when did the freedom struggle of India start? Bharat का स्वतंत्रता संग्राम किस डेट को शुरू हुआ, किस ईयर में शुरू हुआ, ये कहना तो बड़ा मुश्किल है। इसके लिए हम कोई डेट फिक्स नहीं कर सकते। किसी व्यक्ति के अंदर पढ़ने का विचार कब आया, ये कहना बड़ा मुश्किल है। किसी स्टूडेंट के अंदर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को रियलाइज करना कब आया, ये कहना बड़ा मुश्किल है। तो इस तरह से हिस्ट्री में बहुत सारी ऐसी घटनाएँ हैं, बहुत सारी ऐसी हैपनिंग्स हैं जिनके बारे में हम लोग कोई डेट फिक्स कर ही नहीं सकते। तो कहने का मतलब यह हुआ कि अननेसेसरीली हमें डेट्स के पीछे नहीं भागना है, अननेसेसरीली हमें ईयर्स के पीछे नहीं भागना है। हमें इस बात पर ध्यान देना है कि कौन से डेट्स और ईयर्स ऐसे हैं जहां पास्ट को प्रेजेंट के साथ कंपेयर करना ठीक है, जहां उस डेट के पहले और उस डेट के बाद, उस ईयर के पहले और उस ईयर के बाद की हैपनिंग्स को कंपेयर करने से फ्यूचर को जानने में लाभ हो सकता है। उनको हमें जरूर याद रखना चाहिए और उनके बारे में हमें सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए। पुराने हिस्टोरियंस, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, डेट्स पर बहुत फोकस करते थे। आज के हिस्टोरियंस ने cultural, social, political, economic, educational, religious, हर तरह के चेंजेस को काफी अच्छे से, आ, कंपेयर किया पास्ट के साथ। पास्ट में क्या था, आज क्या है, आगे क्या हो सकता है, इसको काफी ध्यान से उन्होंने स्टडी किया है और इसके बारे में लिखा भी है। और अगर हम इन्हें पढ़ते हैं तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा है। अब सवाल ये है कि हम अगर थोड़े से डेट्स को याद रखना जरूरी है जो टर्निंग पॉइंट थे, तो आखिर वो कौन से डेट्स थे? इसमें हम लोग पाते हैं कि ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने ब्रिटिश इंडिया के बारे में जो कुछ भी लिखा वो बहुत ही सीक्वेंस में लिखा।
या तो गवर्नर जनरल्स हुए या वायसरायस हुए। जब तक ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल भारत पर रहा, इंडिया पे रहा, यानी 1757 बैटल ऑफ पलासी से लेकर के और 1857 के रिवोल्ट तक गवर्नर जनरल्स हुए। वॉरेन हेस्टिंग्स पहला गवर्नर जनरल था और Lord Canning last governor general था ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो हर गवर्नर जनरल का पीरियड क्या था, किस गवर्नर जनरल के बाद कौन सा गवर्नर जनरल आया, उसके पीरियड में कौन-कौन सी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज थी, किन नई पॉलिसीज को उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, उनका इफेक्ट क्या रहा, उनके बाकी हैपनिंग्स क्या रही उसके पीरियड में, इन बातों पे हम लोग ध्यान देते हैं कि ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने ज्यादा फोकस किया है। 1857 के रिवोल्ट के बाद इंडिया का administration direct British parliament, British crown के हाथ में चला गया, तो ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल खत्म हो गया। अब जो पोस्ट गवर्नर जनरल का था, एक नया पोस्ट क्रिएट कर दिया गया उसी को रिप्लेस करने के लिए, और उसका नाम रखा गया वायसराय। वायसराय टर्म का मतलब होता है ऑन बिहाफ ऑफ समवन। तो the viceroy was ruling India on behalf of the British crown, on behalf of the British parliament, इसलिए नाम वायसराय पड़ा। तो लॉर्ड कैनिंग ही पहला वायसराय था ब्रिटिश इंडिया का, और लॉर्ड माउंटबेटन आखिरी वायसराय थे। तो इन वायसरायज के बारे में भी हम लोग, अ, सीरियली पढ़ते हैं और ये पढ़ते हैं कि लॉर्ड कैनिंग के बाद कौन बना, और लास्ट में आते हैं लॉर्ड माउंटबेटन। तो लॉर्ड कैनिंग से लॉर्ड माउंटबेटन तक जो वायसरायज का पीरियड रहा, उन पीरियड्स के बारे में, उनकी पॉलिसीज के बारे में और उनके टेन्योर के समय, उनके पीरियड के समय दौरान घटने वाली घटनाओं के बारे में हम लोग जानते हैं। ये ब्रिटिश अप्रोच के थ्रू ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने इस तरह का एनालिसिस किया, इस तरह का डिपिक्शन किया है। It means the British historians gave importance to Dates and years which were related to different governor generals and viceroys in British India. They have depicted history in a chronological order, chronological order of the governor generals and the viceroys under the East India Company and under the British rule, direct British rule in India. और ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने जब ब्रिटिश इंडिया को चैप्टर वाइज डिवाइड करने का एफर्ट किया तो उसको भी उन लोगों ने गवर्नर जनरल्स और वायसरायज के पीरियड्स के बेस पर ही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रखा। इससे उनके लिए इंडिया पर एडमिनिस्ट्रेशन करना आसान था। अपनी सुविधा के लिए उन लोगों ने ऐसा किया। How do we periodise? हम हिस्ट्री में पीरियडाइजेशन कैसे करते हैं? तो हम बाकी कंट्री की तो कह नहीं सकते। अपनी कंट्री के बारे में जब हम बात करते हैं, इंडिया के बारे में जब हम लोग बात करते हैं, तो हमारे सामने सबसे पहला नाम आता है जेम्स मिल का। जेम्स मिल एक स्कॉटिश फिलोसोफर और पॉलिटिकल थिंकर था और वो इंडिया के बारे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था। उसने ये माना, ये विचार किया कि इंडिया की हिस्ट्री को अपने तरीके से लिखा जाए और उसने लिखा भी। James Mill wrote a history of British India. It is in three volumes. इस हिस्ट्री बुक का पूरा focus divide and rule policy पर है, अगर हम गौर से सोचें तो, क्योंकि जेम्स मिल ने ये जो पीरियडाइजेशन किया इंडियन हिस्ट्री का, उसने क्या कहा? उसने कहा Hindu history, Muslim history and British history. और लगे हाथों उसने यह भी कह दिया कि Hindu rulers and Muslim rulers were despotic in nature. They were not accountable, not responsive, not answerable to their subjects. Hindu rulers और मुस्लिम रूलर्स अपनी प्रजा के लिए जरा सा भी जवाबदेह नहीं थे, ऐसा जेम्स मिल ने कहने का प्रयास किया। इस बात को उस समय के लोगों ने एक्सेप्ट भी कर लिया, क्योंकि इसमें उनका लाभ था।
इसी में उनका लाभ था। आप समझ सकते हैं कि उनका लाभ किस तरह से होगा, क्योंकि उनको एडमिनिस्ट्रेशन तो चलाना था और इंडिया के लोग वो तो ऑलरेडी ब्रिटिश के अंडर में थे, उनके अपने ओपिनियन, अपने थॉट्स का कोई इंपॉर्टेंस तो कोई दे नहीं रहा था। तो जो यूरोपियंस थे उस समय, उन सब लोगों ने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया। जेम्स मिल ने एक और बात कह दी, उसने ये भी कहा कि इंडिया पर अगर ब्रिटिश रूल पूरी तरह से कायम हो जाता है तो ब्रिटिश लोगों से इंडियन लोगों को कई चीजें सीखने को मिलेंगी। कल्चर सीखने मिलेगा, मैनर सीखने मिलेगा, इंस्टीट्यूशंस के बारे में सीखने मिलेगा, किस तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस लिए जाते हैं इसके बारे में सीखने को मिलेगा, वैल्यूज सीखने को मिलेंगे, वेस्टर्न थॉट्स के बारे में जानने को मिलेगा, डेमोक्रेटिक वैल्यूज सीखने को मिलेंगे। बहुत सी बातें उसने की, लेकिन साथ-साथ उसने ये भी कह दिया कि Indian rulers, whether they were Hindus और Muslims, they believed in caste taboos, they were religiously intolerant, they believed in different types of superstitions. उसका यह कहना था कि British rule over India was going to civilize Indians, was going to culture Indians, was going to educate Indians. उसने ब्रिटिश रूल को इंडिया में एक सिविलाइजिंग मिशन के रूप में रखने का प्रयास किया। यह तो मील का विचार था, जेम्स मिल का विचार था। मॉडर्न हिस्टोरियंस क्या सोचते हैं इंडिया की हिस्ट्री के बारे में, अब थोड़ा हम लोग इस पे विचार करते हैं। एंशिएंट इंडिया के बारे में माना जाता है कि यह पीरियड है बिगिनिंग ऑफ सिविलाइजेशन से लेकर के beginning of the Muslim rule in India. Bharat में सभ्यता की शुरुआत से लेकर के और मुस्लिम रूल जब शुरू हुआ वहाँ तक के पीरियड को एंशिएंट इंडिया माना जाना चाहिए, ऐसा लोग मानते हैं। कुछ लोग हर्षवर्धन की डेथ तक का मानते हैं पीरियड, और कुछ लोग ट्रिपरटाइट स्ट्रगल फॉर कन्नौज इसको भी मानते हैं।
जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि हिस्ट्री में कुछ ऐसी चीजें हैं, कुछ ऐसे प्रोसेस हैं जिनका कोई डेट फिक्स नहीं किया जा सकता। यहां भी वही स्थिति है। मेडिवल इंडिया का ज्यादातर हिस्टोरियंस का मानना है कि 1206 beginning of the slave dynasty, beginning of the period of Qutubuddin Aibak से लेकर के 1857 के रिवोल्ट तक। अब यहां भी एक डिस्प्यूट चलता है। कुछ हिस्टोरियंस मानते हैं कि 1206 को हम मानने को तैयार हैं, लेकिन मेडिवल पीरियड का एंड वो लोग मानते हैं औरंगजेब की डेथ को, यानी 1707। कुछ लोग मानते हैं 1757 को, बैटल ऑफ पलासी, और कुछ लोग मानते हैं 1857 के रिवोल्ट को। ज्यादातर लोग 1206 यानी कुतुबुद्दीन ऐबक के पीरियड की शुरुआत से लेकर के 1857 को मानते हैं, और वहां से लेकर के यानी 1857 के रिवोल्ट से माने या 1757 बैटल ऑफ पलासी से माने या औरंगजेब की डेथ यानी 1707 से माने, जहां से भी मानना है माने, क्योंकि ये एक प्रोसेस है, कोई फिक्स तो हम कर नहीं सकते जो सबको एक्सेप्टेबल हो। तो यहां से मान करके और जाते हैं हम लोग 1947 तक हम अपनी कंट्री के लिए। वैसे पूरी दुनिया में एक धारणा है कि 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वार खत्म हुआ और 24 अक्टूबर 1945 को द यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई, वहां तक ये मॉडर्न वर्ल्ड हम मानेंगे, और इसके बाद की जो दुनिया है आज तक की, इसको कहा जाता है कंटेम्पररी वर्ल्ड। तो मुझे लगता है कि मॉडर्न हिस्टोरियंस का जो पीरियडाइजेशन है इंडियन हिस्ट्री का, वो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। मॉडर्न हिस्टोरियंस ने India under the British rule को कॉलोनियल पीरियड कहा है। क्यों कॉलोनियल पीरियड कहा है? British were colonial power, Britain was a colonial power, an imperial power, a metropolis.
जब कोई पावरफुल कंट्री किसी कमजोर कंट्री के पॉलिटिकल सिस्टम को अपने मिलिट्री पावर का यूज करके ऑक्यूपाई कर लेता है, अपने कंट्रोल में कर लेता है और उसके इकोनॉमिक रिसोर्सेस को या उसके हर तरह के रिसोर्सेस को उसके डेवलपमेंट में ना यूज करके अपने डेवलपमेंट के लिए यूज करने लगता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं कॉलोनियलिज्म या imperialism. Britain, a powerful country, captured Indian territory with its military power and utilized the resources of India for development of Britain, not for development of India. That was colonization or colonialism. Britain, a colonial power, India, a colony. ये कॉन्सेप्ट भी मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये जो मॉडर्न हिस्टोरियंस का इंडियन हिस्ट्री का पीरियडाइजेशन है, इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात सामने आती है, और वो बात ये है कि इन लोगों ने इंडियन हिस्ट्री को एक नया लुक दिया, एक नया विजन दिया और ये बताने का प्रयास किया कि मेडिवल इंडिया में जो भी economic, political, social, religious, educational practices थे वो काफी ट्रेडिशनल थे, लेकिन मॉडर्न इंडिया के आते आते और मॉडर्न इंडिया की शुरुआत के साथ ही इंडियन पीपल के थॉट्स बदल गए। लेकिन मॉडर्न इंडिया के शुरुआत के साथ ही इंडियंस डेमोक्रेसी में बिलीव करने लगे, साइंटिफिक थिंकिंग में बिलीव करने लगे, इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रैटर्निटी में बिलीव करने लगे, ह्यूमन राइट्स में बिलीव करने लगे, लॉजिकल थिंकिंग में बिलीव करने लगे, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स को एडवोकेट करने लगे। ये सब बातें होने लगी। अब वो सुपरस्टिशियस नहीं रहे, अब वो कास्ट टैबू से बाहर निकल रहे थे, अब वो आ, कह सकते हैं कि डेस्पोटिक रूलर्स और इंपीरियल पावर के अगेंस्ट में आवाज उठाने लगे थे। तो हम लोगों ने देखा कि what is colonial, और इसमें हम लोगों ने पाया कि when a powerful country captures the political system of a country with its military support and utilizes the resources of that country for development of own country, own people, not for the development of that country, then this is called colonization. It is subjugation of a country, subjugation of political system of a country by a powerful country. And the example is Britain and India. मैंने पहले भी कहा है कि ब्रिटेन कॉलोनियल पावर, इंडिया एक कॉलोनी। ब्रिटेन ने अपने प-, आ, मैंने पहले भी कहा है कि ब्रिटेन कॉलोनियल पावर, इंडिया एक कॉलोनी। ब्रिटेन ने अपने मिलिट्री पावर का यूज करके इंडिया के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को अपने कैप्चर में लिया, अपने कब्जे में लिया और यहाँ के रिसोर्सेस का यूज अपने कंट्री के डेवलपमेंट के लिए किया, अपने लोगों के डेवलपमेंट के लिए किया, इंडियंस के डेवलपमेंट के लिए नहीं किया। यही है कॉलोनिज्म, यही है कॉलोनियलिज्म, यही है कॉलोनाइजेशन। इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कॉलोनी का ज्यादा से ज्यादा exploitation, maximum exploitation of the colony. India colony हुआ, ब्रिटेन कॉलोनियल पावर हुआ, इंपीरियल पावर हुआ, मेट्रोपोलिस हुआ। तब बात आती है कि how do we know, हम कैसे जानते हैं इन सभी बातों को, कॉलोनियल हिस्ट्री को, history of India under the British, इसको हम कैसे जानते हैं? तो इसके लिए सबसे पहली बात जो आती है वो है administration produces records. British period में जिस लेवल पर भी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेस थे, India as a whole, India in the provinces, India in the districts, तो हर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट पर ब्रिटिश लोगों ने रिकॉर्ड रूम्स बनाए थे और हर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट पर जो भी डिसीजंस लिए जाते थे उन डिसीजंस को वो लोग रिटन फॉर्म में रखते थे रिकॉर्ड के रूप में। और ये रिटन फॉर्म में लाने का काम था कैलीग्राफिस्ट का। उन लोगों ने बहुत सारे कैलीग्राफिस्ट को एम्प्लॉय करके रखा था। कैलीग्राफिस्ट आप लोग जानते होंगे, the art of beautiful handwriting, जिनकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी थी, उन लोगों से ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर्स अपनी पॉलिसीज के बारे में, एग्रीमेंट्स के बारे में, अपने डिसीजंस के बारे में, अपने मेमोज के बारे में, अपने नोटिसेस के बारे में सब कुछ लिखवाते थे और उनको रिकॉर्ड रूम में प्रिजर्व करके रखते थे। ये प्रिजर्व करके क्यों रखते थे भाई? इसलिए रखते थे कि आने वाले एडमिनिस्ट्रेशंस, इसलिए रखते थे कि आने वाले एडमिनिस्ट्रेटर्स इन रिकॉर्ड्स को रेफर करके ही आगे बढ़ पाएंगे और स्मूथ एडमिनिस्ट्रेशन चला पाएंगे। ब्रिटिश लोगों ने इसके लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे उनके लिए आर्काइव्स बनवाए, नेशनल म्यूजियम बनवाया और वहां पे very very useful and important records को काफी अच्छे से सहेज करके प्रिजर्व करके रखा गया। इन्हीं चीजों से हम लोगों को इंफॉर्मेशन मिलता है। हम लोग जो भी आज जानते हैं वो मैक्सिमम तो इन्हीं चीजों से जानते हैं, इन रिकॉर्ड से ही जानते हैं। बाद में प्रिंट कल्चर डेवलप हुआ। जब प्रिंट कल्चर डेवलप हुआ तो ब्रिटिश लोगों ने एक और बड़ा प्रयास किया और वो था कि जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड्स थे, जितने भी रिकॉर्ड्स उन लोगों ने आर्काइव्स, म्यूजियम्स में और रिकॉर्ड्स रूम में रखे थे, उन सबको मल्टीपल कॉपीज में तैयार करवा दिया, ताकि अगर एक कॉपी गई तो दूसरी कॉपी सुरक्षित है। क्योंकि प्रिंट कल्चर के आने के बाद रिकॉर्ड्स के मल्टीपल कॉपीज बनाना आसान हो गया था। प्रिंटिंग सस्ती भी थी और ज्यादा से ज्यादा संख्या में भी पॉसिबल थी। दूसरा, सर्वेज। ये सर्वे क्या होता है? आप लोग एक बात पर ध्यान दिए होंगे, आप लोग जब अपने अपने घरों में होते हैं तो अक्सर दोपहर के समय या दोपहर का अंत हो रहा होता है, उस समय लगभग हम कह सकते हैं कि दो बजे से और पाँच बजे के बीच का जो समय होता है उसमें आप लोग नोटिस करते होंगे कि आपको ये घरों के दरवाजे, आपके घरों के गेट कुछ लोग खटखटाते हैं और जब आप वहां तक जाते हैं, पूछते हैं भाई आप कौन हैं, क्या काम है आपको, किससे मिलना है आपको, तो वो लोग बताते हैं कि हम लोग फलानी कंपनी से आए हैं, हमें कुछ बातें आपसे जाननी है। फिर वो आपसे पूछते हैं कि आपका नाम क्या है, आप कहाँ पे काम करते हैं, आपके डैडी कहाँ पे काम करते हैं, आप पढ़ते हैं तो कहाँ पढ़ते हैं, फैमिली में कितने मेंबर्स हैं, वो लोग का एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, वो लोग क्या क्या करते हैं। मतलब उनका होता है कि इनका सोर्स ऑफ इनकम क्या क्या है, ठीक। और उसके बाद आपसे वो पूछते हैं आप टीवी कौन सा यूज करते हैं, फ्रिज कौन सा यूज करते हैं, मोबाइल कौन सा यूज करते हैं, लैपटॉप कौन सा यूज करते हैं। आपसे बहुत सारे सवालात करते हैं वो लोग। एक्चुअली यही सर्वे है। वो आपसे एक क्वेश्चनायर के माध्यम से बहुत सारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और वो वापस अपनी कंपनी को देते हैं और वो कंपनी उन सर्वेज को एनालाइज, सर्वे रिपोर्ट्स को एनालाइज करती है और उसके बेस पर अपनी पॉलिसीज डिसाइड करती है, अपनी प्रोडक्शन पॉलिसी डिसाइड करती है, अपनी मार्केटिंग पॉलिसी डिसाइड करती है। बहुत चीजें हैं जो वो डिसाइड करती है। तो सर्वेज आप लोग समझ गए, सर्वे किसको कहते हैं। इसी तरह का सर्वे ब्रिटिश लोगों ने शुरू कराया था इंडिया में। और ये सर्वे क्यों करवाया भाई उन लोगों ने? ये जानने के लिए कि इंडियंस के ऊपर बेटर से बेटर तरीके से कैसे एडमिनिस्ट्रेशन चलाया जा सकता है, स्मूथ एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलाया जा सकता है। उन लोगों ने बोटानिकल सर्वे कराए, जूलॉजिकल सर्वे कराए, आर्कियोलॉजिकल सर्वे कराए, इकोनॉमिक सर्वे कराए, पॉलिटिकल सोशल सर्वे कराए, एजुकेशनल सर्वे कराए, फॉरेस्ट सर्वे कराए, कई तरह के सर्वे कराए। जहां भी उनको कोई पॉलिसी डिसीजन लेने में कोई डिफिकल्टी होती थी तो तुरंत एक सर्वे करा लिया और उस सर्वे के रिपोर्ट के एनालिसिस के बेसिस पर जो डिसीजन लेना हुआ वो लिया। ऐसे डिसीजन लेने के बाद गलती का चांस बहुत कम होता था, इसलिए वो लोग सर्वे कराते थे। इस सर्वे का एक बड़ा ही अच्छा रूप आया 1872 में। 1872 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया में सेंसस शुरू कराया। सेंसस यानी जनगणना। सेंसस मतलब जनगणना। हम लोग जब इंडिया बोल रहे हैं यहां तो एक बात का ध्यान रखना है कि आज का इंडिया, आज का पाकिस्तान, आज का बांग्लादेश, ये तीनों इसमें शामिल हैं। तो 1872 में सेंसस का काम शुरू हुआ और 1880 81 में इसकी रिपोर्ट पब्लिश हुई। और तब से यह नियम बना दिया अंग्रेजों ने कि हर 10 साल पर यह सेंसस होगा और इसकी रिपोर्ट आएगी। मतलब एक बार जो सेंसस करवाया, उस सेंसस रिपोर्ट की एनालिसिस करवाई, उसके बेस पर ब्रिटिश लोग 10 साल तक इंडिया पर रूल करते थे। उसी आंकड़े को, उसी डाटा को वो बेस मान लेते थे और आने वाले 10 साल तक उसी के ऊपर शासन करते थे। ये उनके लिए बड़ा आसान था। हम लोग ये जितनी भी बातें जानते हैं वो सब ब्रिटिश के द्वारा रखे गए रिकॉर्ड से जानते हैं, जो उन्होंने रिकॉर्ड रूम्स में रखे थे, जो उन लोगों ने एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस लिए थे और उनकी रिकॉर्ड्स उन्होंने आर्काइव्स में रखे थे, नेशनल म्यूजियम्स में रखे थे, रिकॉर्ड रूम्स में रखे थे, उन सबसे हम लोगों को ये जानकारी मिलती है। लेकिन एक बात आप लोग ध्यान देना, ये जितनी भी जानकारियां हम लोगों को मिलती हैं वो सब के सब वो जानकारियां हैं जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने तैयार की।
इंडियंस का फीलिंग क्या था इन पॉलिसीज के बारे में, इन एग्रीमेंट्स के बारे में, इन प्रोग्राम्स के बारे में, इन एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस के बारे में इंडियन पब्लिक का क्या सोचना था, इंडियन पब्लिक का क्या रिएक्शन था, इंडियन पब्लिक का क्या ओपिनियन था, ये तो हमें नहीं मिलता। ये तो ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने इसका तो कहीं कोई रिकॉर्ड रखा नहीं है, इसलिए हमें ये मिलता भी नहीं है। What people thought and how people reacted against the British policies, against the British programs, against the British administrative steps, ये बात तो हमें पता तो चलती है, हम लोग जानते तो हैं, लेकिन ये बातें हम लोगों ने जाना कहां से? ये बातें हम लोगों को कई सोर्सेज से पता चलती हैं। मैं एक एक करके उन सोर्सेज के बारे में आपको बता रहा हूं। पहला सोर्स है डायरीज ऑफ पीपल। बहुत से लोगों की आदत होती है डायरी लिखने की, लेकिन सभी की डायरी से हम लोगों को क्या लेना देना। जो उस समय के बहुत विद्वान लोग, स्कॉलरली पीपल थे, जो रिफॉर्मर्स थे, जो बहुत बड़े लीडर्स थे उस समय के, उन लोगों ने जो डायरीज लिखी हैं, उन डायरीज से हमें पता चलता है कि इंडियन लोगों का रिएक्शन क्या था। दूसरा है accounts of pilgrims and travellers. जो लोग भी उस समय भारत की यात्रा पे आए, चाहे वो ट्रैवलर के रूप में आए या पिलग्रिम तीर्थयात्री के रूप में आए, जिस रूप में आए, चाहे वो इंडियन लोग ही क्यों नहीं थे, एक कोने से दूसरे कोने में गए, देश के एक इलाके से दूसरे इलाके में गए, तो क्या-क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, उन सब के बारे में उन लोगों ने लिखा। इससे भी हमें पता चलता है कि पब्लिक का ओपिनियन उस समय क्या था, पब्लिक का रिएक्शन क्या था, पब्लिक का थॉट क्या था ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। तीसरा है autobiographies of different famous personalities of the time. उस समय के, यानी ब्रिटिश इंडिया के समय में जो बहुत फेमस पर्सनालिटीज हुई, उनमें से सभी ने तो नहीं, लेकिन कुछ लोगों ने अपनी जीवनी, अपने जीवन के बारे में, अपने लाइफ के बारे में खुद लिखा। When a person writes about his or her own life, it is called autobiography. And when Another person writes about your life with your permission, then this is called what? Biography. तो ऑटोबायोग्राफीज जिन लोगों ने लिखा, अपनी जीवनी खुद जिन लोगों ने लिखी, उन्होंने जाहिर है अपने एक्सपीरियंसेस लिखे और उन एक्सपीरियंसेस में पब्लिक के रिएक्शंस भी थे, तो यहां से भी हमें पता चलता है। चौथा सोर्स है हमारा popular booklets of British India. British India के समय में अलग-अलग organisations, political, social, economic, religious, educational India में काम कर रहे थे। उन सब ने थोड़े बहुत पंपलेट्स निकाले थे, बुकलेट्स निकाले थे और उनके माध्यम से उन लोगों ने पब्लिक रिएक्शन को एक्सप्रेस किया था ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी के बारे में, ब्रिटिश रूल के बारे में। तो उससे भी हमें जानकारी मिलती है। पांचवा सोर्स है प्रिंट कल्चर। प्रिंट कल्चर के आने के साथ न्यूज़पेपर्स पब्लिश होने लगे, जर्नल्स पब्लिश होने लगे, कई इंडियंस नॉवेल्स लिखने लगे, स्टोरीज लिखने लगे और ये novels, stories, cartoons, caricatures publish भी होने लगे। तो प्रिंट कल्चर आने के बाद journals, newspapers, weeklies, fortnightlies, monthlies, annual, ये सब मैगजीन्स भी आने लगी। बहुत सारे लोगों ने नॉवेल्स लिखे, स्टोरीज लिखी और पोएम्स लिखी और अपनी बातों को पब्लिक के रिएक्शन को एक्सप्रेस किया। छठा सोर्स, सिक्स्थ सोर्स जो हम लोग मानते हैं वो सोशल और रिलीजियस रिफॉर्मर्स के थॉट्स को मानते हैं। सोशल और रिलीजियस रिफॉर्मर्स जितने भी हुए, father of social and religious reform movement in India Raja Ram Mohan Roy को कहा जाता है। राजा राम मोहन राय से लेकर के दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, ज्योतिराव फूले, कांडगुरु वीरेशलिंगम, कैप्टन अब्दुल लतीफ, सर सैयद अहमद खान, बहुत से ऐसे रिफॉर्मर्स हुए जिन्होंने, ईश्वरचंद विद्यासागर हुए, ये नाम बड़ा फेमस था, मैं भूल रहा था। तो इन लोगों ने अपने अपने विचार भी व्यक्त किए। इन्होंने या तो कोई आ, बुक लिख दी या आ, इनके शिष्यों ने कोई बुक लिख दी, उनसे लोगों को पता चलता है कि उस समय के लोगों का क्या ओपिनियन था ब्रिटिश पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स के बारे में, ब्रिटिश रूल के बारे में। So the first chapter in history, class 8 NCERT, how, when and where. मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में अच्छे से आ गया होगा। One thing I would like to suggest, You must study history and you should study history to prepare yourself for future, to become a very good citizen, to become a very good human being. एक और बात, आप हिस्ट्री जब भी पढ़िए, पास्ट की हैपनिंग्स को काफी अच्छे से कंपेयर करने की कोशिश कीजिए, पास्ट की हैपनिंग्स को एनालाइज कीजिए अच्छे से और तब किसी कंक्लूजन पर पहुंचिए। आपका नजरिया जरूर बदल जाएगा, आपका सोचने का तरीका जरूर बदल जाएगा। जब आप मन लगाकर ध्यान से हैपनिंग्स के बारे में पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि अरे हमने तो इस एंगल से कभी सोचा ही नहीं। और तब आप हर बात में, हर हैपनिंग में रीजन ढूँढने लगेंगे और उसके इफेक्ट्स ढूँढने लगेंगे और तब आपको मजा आना शुरू हो जाएगा और उसके बाद तो you will be unstoppable, आपको कोई रोक नहीं सकता है। Thank you very much. Please do take care of yourself, your health and studies. We are coming up with another video and it will be first chapter, Civics, Class 8, NCERT. Thank you very much. God bless you all.